घ्यान मन की सहज वृत्ति है, इसे सिखाया या बताया नहीं जाता। जब हम चलते हैं हमारा ध्यान बना रहता है, कहीं हमारा पैर गलत जगह न पड़ जाए। जब हम भोजन बनाते हैं हमारा ध्यान बना रहता है, सब्जी जल ना जाए। जब छोटा बच्चा साथ हो हमारा ध्यान बना रहता है, कहीं वह गिर ना जाए, उसे चोट ना लगे। जब हम वाहन चलाते हैं हमारा ध्यान बना रहता है, कोई हादसा ना हो जाए। यही तो ध्यान है। और ये हमें किसने सिखाया? किसी ने नहीं, और सिखा भी नहीं सकता, क्योंकि ध्यान मन की सहज क्रिया है। लेकिन लोग ध्यान केंद्र खोल बैठे हैं और दावा करते हैं। हम अनेकों विधियों से ध्यान सिखाते हैं। आश्चर्य है, जो सहज हो उसे कोई कैसे सिखा सकता है। जैसे श्वास लेना और छोड़ना फेफड़े की सहज क्रिया है। हमें कोई विशेषज्ञ नहीं सिखाता कि आपको अपने फेफड़े से कैसे श्वास लेना और छोड़ना है। वैसे ही देखना आँखों की क्रिया है, सुनना कान की, खाना पीना मुख की, मल मूत्र त्याग करना मलद्वार और लिंग की। यह सब सिखाया नहीं जा सकता। अगर सिखाने से ही ध्यान और शरीर की अन्य सहज क्रिया सीखी जाती तो। पशु पक्षियों को कौन सिखा रहा है? वे भी तो अपने सारे कार्य बड़ी सहजता और कुशलता से करते हैं। धोखा है ये सारे ध्यान और योग केंद्र सबसे बड़े धोखाधड़ी के केंद्र है, ये भी ध्यान रखें।